इरान ने एक बार फिर दुनिया के सामरे अपनी सैने ताकत की नुमाइंदगी की इरान ने एक सैने परेट में नई बैलेस्टिक मिसाइल और अपग्रेडिट अटैक ड्रोन को पेश किया इस दोरान इरानी सैना ने बड़ी संख्या में बैलेस्टिक मिसाइलों का भी परदर्शन किया खास बात है कि ये शेत्रिय तनाव बढ़ने और इरान की ओर से रूस को कथित तोर पर ड्रॉन और मिसाइलों की सप्लाई करने के आरोप के बीच हुआ इरानी सैना ने 4000 किलो मिटर से भी जादा की रेंज वाले एक नए कामिकेस ड्रॉन से भी परदाट आया न्यूज अजेंसी तस्नीम के मुताबिक शनिवार को 23 बैलेस्टिक मिसाइलों का परदर्शन हुआ इसमें दो खेबर शेकेन मिसाइले, दो फते मिसाइले, चार हज कासिम मिसाइले, दो कदर एच मिसाइले, दो इमाद मिसाइले, तीन खुर्रम शेहर मिसाइले, चार सेजिल मिसाइले और चार जिहाद मिसाइले शामिल थी इस दोरान IRGC Aerospace Force की जिहाद लेटस लिक्विट फ्यूल बेलेस्टिक मिसाइल से भी परदा हटा जिसे पहली बार परेड में शामिल किया गया जिसकी उच विसफोटक डिटैचेबल वारहेट के साथ रेंज एक हजार किलोमेटर है इसलामिक रिवोल्यूशन गार्ट स्कोर ने पहली बार शाहिद 136 भी शाहिद 136 का मिकेज ड्रोन के लेटस एडिशन के भी जहां की निकाली शाहिद 136 भी ड्रोन शाहिद 136 का लेटस वर्जन है जिसकी ताकत में कहीं गुनाई जाफा हुआ है अब ये 4000 किलोमेटर से जादा की उडान भरने में सक्षम है शाहिद 136 डिल्टा विंग कार का कम नजराने वाला ड्रोन है जिसकी रेंज 2000 किलोमेटर है ये 50 किलोग्राम का वार हेड ले जा सकता है ये मानव रहित हवाई वाहन इरान में निरिमित पिस्टन इंजन का उप्योग करता है और इसकी गती लगबग 200 किलोमेटर प्रती गंटा है परेड में बोलते हुए इरानी राष्टपती मसूद पेजिश्कियान ने कहा कि इरान अपनी रक्षा कर सकता है अन्य मुस्लिम देशों के साथ एक जुटता और सयोग से पश्मी एशिया में शान्ती और सुरक्षा सुनिश्चित कर सकता है इरान की ताकत इतनी बढ़ गई है कि कोई भी शेतान देश इरान के खिलाव किसी भी तरह के हमले को अन्जाम देने की हिम्मत नहीं कर सकता है या इसके बारे में सोच भी नहीं सकता है इरानी अधिकारियों ने बार बार इस बात पर जोर दिया कि देश सैने ताकत को मजबूत करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेगा इसमें उसकी मिसाइल पावर भी शामिल है जो पूरी तरह से रक्षा के लिए है ये परेट 44 साल पहले इरान पर पूर विराकी तानाशाई सदाम हुसेन के हमले की शुरुवात की याद में आयोजित की गई थी इरान के नए सैने साजो समान की जांकी दक्षनी तहरान में इमाम खुमेनी की समाधी के पास परदर्शित की गई इरानी सैनेविशे शग्यों और इंजिनियर्स ने हाल के सालों में सोधेशी उपकरणों की बड़ी सीरिस के निर्माण में उलेखनी सफलता हासिल की है जिससे सशस्तर बलात्र मिर्बर हो गए है इसलामी करांती के नेता आयातुल्ला सैद अली खामिनाई ने बार बार इरान की रक्षा शमताओं को बनाए रखने और विस्तारित करने के प्रयासों का आवाहन किया है